आज हम पढ़ने वाले हैं पाठ 18 कृष्ण की चेतावनी। इस कविता के कवि रामधारी सिंह हैं और जो ये कविता है ये उस वक्त पर निर्धारित है जब जो पांडव थे वो वन में घूम मतलब कि वो जुआ में जब सब कुछ हार गए थे तो वो वन में रहते थे, वन में उनको मतलब निकाल दिया गया था। तो तब उन्होंने कुछ मांगे रखी थी दुर्योधन से। तो वो मांगे जो हैं, जो वो कहना चाहते थे, जो उनका संदेश था, वो भगवान श्री कृष्ण ने जाकर दुर्योधन को बताया था। और दुर्योधन उन बातों को मानने के लिए तैयार नहीं था तो भगवान श्री कृष्ण ने गुस्से में आकर उनको चेतावनी दी थी। तो उसी चीज़ पर ये पाठ निर्धारित है। और आज मैं आप, आज हम जो हैं इस पाठ को रीड करेंगे, इस पाठ को पढ़ेंगे और साथ ही साथ मैं आपको इसकी व्याख्या व्याख्या भी मैं आपको इस पाठ की बताती रहूँगी। चलिए अब हम शुरू करते हैं। वर्षों तक वन में घूम घूम, बाधा विघ्नों को चूम चूम, यह धूप धाम पानी पत्थर, पांडव आए कुछ और निखर, सौभाग्य ना सब दिन सोता है, देखो आगे क्या होता है। तो क्या जब ये इसमें क्या बताया गया है कि वर्षों तक वन में जो पांडव है घूमते रहे, बहुत सारी बाधाएँ विघ्न आते रहे, उनसे वो लड़ते रहे, धूप भी बहुत ज़्यादा, पानी पत्थर, उनके साथ भी वो लड़कर जो है कुछ और निखर गए और ज़्यादा निखर गए। सौभाग्य नए सब दिन सोता है, जो उनका सौभाग्य है वो यहाँ कह रहे हैं कि जो सौभाग्य है वो ना सब दिन सोता है, जो सौभाग्य है वो सब दिन नहीं सोता। देखो आगे क्या होता है। अब कवि कह रहे हैं कि चलो देखते हैं कि आगे क्या होता है। मैत्री के राह बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए, हस्तिनापुर आए। जो मैत्री की राह बताने को भगवान श्री कृष्ण हैं, वो जो लोग हैं उनको मैत्री की मैत्री की राह बताने को बताना चाहते थे, सबको सुगम पर लगा लाने को, सबको सही मार्ग पर लगाने को, तो दुर्योधन को समझाने को। जो दुर्योधन है वो बुरे कार्य करता था, वो दुर्योधन है वो अच्छा काम नहीं कर रहा था तो दुर्योधन को समझाने के लिए भीषण विध्वंस बचाने को, जो भीषण विध्वंस है उसको बचाने के लिए भगवान हस्तिनापुर आए। भगवान यहाँ पर, यहाँ पे भगवान का अर्थ है भगवान श्री कृष्ण जो हैं वो हस्तिनापुर आए। हस्तिनापुर वो जगह है जहाँ पर जो पांडव रहते थे पहले और दुर्योधन रहता था। पांडव का संदेश लाए। अब यहाँ पर हमें जो पांडवों ने भगवान श्री कृष्ण के द्वारा भगवान श्री कृष्ण के द्वारा दुर्योधन तक संदेश पहुँचा की पहुँचाना था, वो यहाँ पर बताया गया है। पांडव का संदेश लाए। भगवान श्री कृष्ण दुर्योधन तक पांडवों का संदेश लाए। दो न्याय अगर तो आधा दो। वो कह रहे हैं कि हमें न्याय दो, जो हस्तिनापुर है वो हमें आधा दे दो, सब कुछ आधा आधा कर लो। पर इसमें भी यदि बाधा हो, अगर दुर्योधन को उनका ये, वो ये कह रहे हैं दुर्योधन से, अगर तुम, तुमसे ये भी नहीं किया जाता, तुम हस्तिनापुर को आधा नहीं बांट सकते, तो दे दो केवल पाँच ग्राम। वो कह रहे हैं कि हस्तिनापुर का हमें पांचवा हिस्सा दे दो। रखो अपनी धरती तमाम, जो अपनी धरती है वो तुम अपने पास ही रखो, हम वही खुशी से खाएँगे। अगर तुम हमें पांचवा हिस्सा दे दोगे हम वही खुशी से खा लेंगे, तुम बाकी की धरती अपने पास ही रखो। परिजन पर आस ना उठाएँगे। कि वो जो कह रहे हैं कि जो पांडव हैं वो उस पांडव कह रहे हैं कि उन वो सुख से रहेंगे और अपने ही लोगों से युद्ध की युद्ध की नौबत नहीं आएगी कि हम पांचवा, तुम हमें पांचवा हिस्सा दे दो, हम वहीं पर सुखी सुखी रहेंगे और हम आक्रमण युद्ध भी नहीं करेंगे। तो ये हमारा जो पहला पैराग्राफ जिसे हम कहते हैं, ये हमारा इस चैप्टर का पहला पैराग्राफ है, हम इसे कह सकते हैं। तो मैं आपको इस पूरे का बताने वाली हूँ। वैसे मैंने आपको अच्छी तरह समझा दिया है, फिर भी मैं आपको इस पूरे के बारे में बताने वाली हूँ। कवि कहते हैं कि वन में वर्षों तक विचरण करते, वो कह रहे हैं कि वन में जो पांडव हैं वो बहुत समय तक घूमते रहे, लड़ते रहे, मुसीबतों से, बाधाओं से, विघ्नों से वो लड़ते रहे। और फिर उसके बाद जो भगवान श्री कृष्ण हैं वो सबको मैत्री की राह बताना चाहते थे, सबको सुगम मार्ग पर लेकर आना चाहते थे। दुर्योधन को वो समझाना चाहते थे कि तुम अच्छा नहीं कर रहे हो, तुम ठीक नहीं कर रहे हो, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। भीषण वंश बचाने को, कि जो उनका भीषण वंश है उसको बचाने को भगवान हस्तिनापुर आए। मतलब कि जो भगवान श्री कृष्ण है वो हस्तिनापुर आए। उन्होंने क्या किया था? उन्होंने, वो आए थे पांडवों का संदेश देने के लिए। क्या संदेश था? कि हमें न्याय दो, तो आधा दो, कि तुम हमें आधा हस्तिनापुर ही दे दो। पर अग, पर दुर्योधन से वो कह रहे हैं, पर अगर तुम इतना भी नहीं कर सकते, तुम में आधा बांटने में भी, हस्तिनापुर को आधा बांटने में भी परेशानी है तो तुम हमें पाँच ग्राम दे दो। पाँच ग्राम मतलब कि हस्तिनापुर का जो पांचवा हिस्सा है, वो तुम हमें दे दो। बाकी धरती तुम अपने पास रखो, हम उस पाँचवें हिस्से में ही खुशी खुशी रहेंगे और तुम्हारे साथ युद्ध भी नहीं करेंगे। वो कह रहे हैं कि तुम हमें पांचवा हिस्सा ही दे दो, हम उसी में ही खुश रहेंगे और तुम्हारे साथ युद्ध भी नहीं करेंगे।